मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
चौदह जनवरी से बीच आ रहे दो पश्चिमी विक्षोभ पिचहत्तर घंटे टूटकर बरसेंगे बादल, आईएमडी की चेतावनी। आपको बता दें, जम्मू कश्मीर में सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ कमजोर होने की वजह से दोपहर में आसमान साफ हो गया। इससे दिन में धूप निकली और 12 दिन बाद शहर में सूरज चमका है, लेकिन ये हालत एक दिन की थी। मौसम विभाग के अनुसार हवा में मौजूद नमी मौजूद है, जिसकी वजह से अड़तालीस घंटों में घने से घना कोहरा छाए रहने की आशंका है। कोहरे के कारण तेज धूप निकल सकेगी, जिससे cold day, severe cold day का सामना करना पड़ सकता है। उत्तरी हवा चलने से न्यूनतम तापमान में भी गिरावट आ सकती है। 14 जनवरी को नया पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है। ये विक्षोभ मौसम को ज्यादा प्रभावित नहीं करेगा। 15 जनवरी को शहर सहित जिले में झमाझम बारिश भी हुई। डबरा, घारीघाट, भिरतवार, चिनौर, ग्वालियर में मावठ की बारिश हुई है। इस बारिश में हवा में नमी आ गई है। बुधवार को सुबह 11 बजे तक कोहरा और बादल छाए रहने की वजह से दृश्यता 50 मीटर रही। उत्तरी हवा चलने की वजह से आसमान साफ हो गया। 16 जनवरी के बाद एक पश्चिमी विक्षोभ आएगा। ये पश्चिमी विक्षोभ काफी मजबूत है, जिसकी वजह से मौसम बिगड़ सकता है। बादल छाने के साथ साथ बारिश की संभावना बन सकती है। यूपी में इन हिस्सों में बिगड़ेगा। मौसम विभाग के मुताबिक रामपुर, भीमनगर, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, बहराइच, बाराबंकी, बरेली, बदायूं, लखनऊ, श्रावस्ती, गोंडा, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मेरठ, मुरादाबाद, बुलंदशहर, महाराजगंज, मऊ, आजमगढ़, वाराणसी, चंदौली, जौनपुर, अंबेडकर नगर, सुल्तानपुर, बलरामपुर, फैजाबाद, सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, बस्ती, बलिया, कुशीनगर और गोरखपुर में कोहरा छाया रहेगा। पश्चिमी यूपी में एटा, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, हमीरपुर, बांदा, चित्रकूट, अलीगढ़, मथुरा, आगरा, हाथरस समेत फैजाबाद, उन्नाव, कौशाम्बी, इलाहाबाद, प्रतापगढ़ और रायबरेली में भी आज कोहरा छाया रहेगा। बात करें पहाड़ी राज्यों की तो हिमाचल प्रदेश में मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक घने कोहरे का येलो अलर्ट जारी किया है। प्रदेश के मैदानी क्षेत्रों में बारिश न होने के कारण कोहरे को लेकर ये स्थिति बनी हुई है। अगले अड़तालीस घंटे में उत्तर भारत के कई इलाकों में न्यूनतम पारा दो से तीन डिग्री के करीब और नीचे गिर जाएगा, जबकि दिल्ली और एनसीआर समेत कुछ हिस्सों में धूप निकलेगी, लेकिन गलन वाली ठंडी में कोई नमी नहीं होगी। अगले अड़तालीस घंटे के भीतर साइक्लोनिक सर्कुलेशन के चलते मौसम इसी तरीके से तब्दील देखी जा सकती है। वहीं कोहरे को लेकर मौसम विभाग का अनुमान है कि पिछले हफ्ते की तरह इस बार भी लगातार कोहरा पड़ता रहेगा। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक दोपहर उत्तर भारत के कई इलाकों में धूप निकली, लेकिन ठंड में कोई कमी दर्ज नहीं हुई। दोपहर दो बजे के बाद से पंजाब समेत हरियाणा के कुछ हिस्सों में अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज हुई और गलन जैसी ठंड की चपेट में आ गए। मौसम विभाग के वैज्ञानिकों के मुताबिक भारतीय महासागर के कुछ हिस्सों में साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से दबाव की परिस्थितियां बनी हुई हैं, जिसके चलते तापमान में कमी दर्ज की गई है। हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पंजाब के कुछ हिस्सों में, उत्तर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में आज कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है। आज सुबह राजस्थान में घना कोहरा छाया रहेगा। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए लाइव मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।